आपको भगवान के दर्शन जहां आपकी भावना और प्रेम उमड़ा वहाई दर्शन हो जाएंगे पेडों में, पंचियों में, पशों में, नरों में, बानरों में, बच्चों में, बूडों में, जवानों में प्रेम की भी ना काम नहीं चलता प्रेम नहीं इसलिए तो फॉज फांटे गड़ें सारे संसार के एक देश दूसरे देश से डरा हुआ है प्रेम नहीं प्रेम नहीं इसलिए तो एक भाई भूका मरता है और दूसरा राज मेलों में बैठा है प्रेम नहीं, प्रेम के बिना कोट का चरी है, ने क्या जो रत है इनकी, प्रेम हो तो कोट का चरी हो, क्या जो रत है, प्रेम नहीं इसलिए केस होते हैं, मुर्डर केस होते हैं, रेप केस होते हैं, ढाके डलते हैं, कोट का चरी होते हैं, पुलिस, पॉज, भाटे, सब बंदो प्रेम के हिर्दय में जिनके हिर्दय में प्रेम होता है वह सारे गुण बिद्धमान हो जाते हैं और परमेशन वहाई प्रगट होते हैं जा प्रेम होता है उससे पहले नहीं इसलिए किसी मान शायर ने काया कि जर्रे जर्रे में है जांकी भगवान की लेकिन किसी आखवाले ने इसकी पहचान की आख तो होनी चाहिए कोई ज्ञान चक्षू कोई अनुभाव का चक्षू होना चाहिए और वो रिलाजिशन सत्वकून से नीचे नहीं प्राप्त होता जो रिलाजिशन की भगवान बात कर रहे हैं वो सत्वकूनी ब्यक्ति के हिर्दे में अनुभाव होता है उस परमीश्वर का उस प्रकरती के सौंदरिये का उस फूल की खुश्वू को पहचानने और जानने वाला वो ही सक्स होता है जिसके इर्दे में प्रेम होता है एक मैंने सुना है किसी संत महात्मा जी के मुँझे एक माली एक बाग के अंदर नाच रहा था खिले हुए फूलों को देख करके क्योंकि माली नहीं उनको बोया था सीचा था सुधारा था क्यारियों को बाग को जो फूल खिले तो नाच रहा था अकेला मस्त एक सुनार भी वाकिंग करने उस पार्क में चला गया उसमें बोला अरे भाई नाच क्यों रहा हो क्या हो गया तुमको बोलो देखते नहीं ये फूल साक्षा भगवान के जैसे दर्शन हो रहे हैं बगीचा मेहक रहा है तो मुझे मैं नाच नहीं तो क्या करूँ मुझे भौत आनंद आ रहा है आनंद भगवान का रूप में द्यान रखिये सच्चा आनंद सुनार ने पूछा मुझे बतलाव तो सही इन फूलों में है क्या कहां है भगवान इन में कहां है आनंद इन में तो उसने तोड़ तोड़ के कली कली अलग कर दी एक फूल को सुनार ने मुझे तो इन में कुछ नजर नहीं आ रहा है तो सुनार को फूलों में खुश्वू या आनंद का या प्रेम की खुश्वू कैसे आए सुनार के हिर्दे में मन मस्तिस्क में तो सोना ही सोना है वो कसोटी पर जब तक नहीं कसले उसको कैस सोने को भी वो रिजेक्ट कर देगा जब तक पुरूफ नहीं करे कसोटी नहीं, उसके लिए तो माली की आँक चाहिए, माली का हिर्दे चाहिए जिस माली ने उन बीजों को बोया, अंकुर निकले, सीचा, पौदे बड़े हुए और उमें नाना प्रकार के फूल निकलने लगे, और फूलों से खुश्वू, महग गया पूरा पाग तो माली नासता है, माली ने जो अनभव किया, वो सुनार कभी स्वपने भी नहीं कर सकता सतोगुन के अंदर अनभव उस परमात्मा का जलकता है, रजोगुन तमोगुन में नहीं रजोगुन में संसार का अनभव जलक सकता है, तमोगुन में वो भी नहीं जलकता तम उगुन नामी तम उगुने तम यानि अंदकार जो अंदकार में जी रहा है जो अंदा हो के अपनी जीवन को जी रहा है अंदों को आखें दी जी सस्में ऐसे ही अंदों को आखें दी यह मैं सोचो कोई आख फूट गई ती रूसको आख प्रदान कर दी नहीं ऐसे महापुरुष ऐसे जिनको भगवान का अवतार कहा है यह ऐसे चमतकार नहीं दी कहा थे छोटे मोटे यह तो पूरे समाज को लावानुवित करने आते जो अंदे थे जो अंदकार में जीवन जीते थे उनको आखें दी थी जीसुस ने मुर्दों को जिन्दा किया था जो जिन्दी को मुर्दे के समान जीते हैं बीमारों को सवस्थ किया था जिनके मन बुध्धी एहंकार बीमार हैं जो इस जीवन को बीमारों की तरह घायलों की तरह जीते हैं बीमार जैसे बीमारी हो गई हो रोग लग गया हो बुद्धी में जंक लग गई हो बिचारों में पाला पड़ गया हो ऐसे चीते हैं बीमारों करके उन बीमारों को स्वस्त किया तंद्रस्त किया जैस चैतन महापुरुजी ने नचाया चैतन महापुरुजी ने डाकूँ को नचाया चोरों को नचाया जिनके पाओं कभी नाचना सीखे ही नहीं, उनको नचाया सोतों को जगाया कोई भी महापुरस सोतों को जगाया नहीं आता है अंदों को आखे देता है बहरों को कान देता है कि सुनो कैसी ध्वने आ रही है उस परमात्मा की मुरली बज़ रही है मुरली की ध्वन सुनो इन हवाओं के मैध्यम से सरवत्र, संगीत, बद्ध है सारा, बिश्व ज़रा सुनो उसके पवित्र नामों को सुनो उनमें कितना रस है उनका पान करो चैतन महा प्रूप जी हरे कृष्ण, हरे कृष्ण कृष्ण, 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 हरे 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 राम, हरे राम राम, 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 हरे हरे इसका पान करो कुरुनानक देव जी ने भी वोई सरवन शक्ती दी सुनने की शक्ती दी बेरों को कान दी अंदों को आके दी, बीमारों को स्वस्त किया और जो सोये वहे उनको जगाया, जो सो रहे थे सोते सोते जिंदगी जीते हैं, उनको होश ही नहीं है सोते आदमी को कुछ होश होता है सोये वहे आदमी के उपर, चाहे मच्छर काटे है या साप निकल जाए उपर से, उसको पता ही नहीं है, कोबरा निकल रहा है सरीर के उपर से, सोय होए आदमी को पता नहीं है, घर में आग लग रही है, उसको पता नहीं चलता, कि इस सोयपड़ा है, खड़नाते मार रहा है लेकि कोई जगाने वाला चाहिए कि अरे मूर्क खड़ा हो, घर में आग लगी हुई है भार निकल भाग के संतों नहीं यही कहा कि संसार दावा न लीड लो कहा यह संसार में दावा न लगी हुई है दावाग नी लेकिन जो मूर्चित पड़े हैं सोए पड़े उनको कैसे मालूम चले कि वो कहेंगे दावाग नी का है अरे मदिरा ले हैं बहश्चा ले हैं कसीनो है कार हमारे पास है हम प्रमन कर सकते है धन है पैसा है किदर आग लग रही है भाई बैंक में, बैंक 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 स्वीज स्वीज बैंक में खाते है किदर आख लग रही है योज़ारी बहुत दनल जरा दा यह बेकारी बात मत करो आई जिनों ने रिलाईश्च के आइस अगनी हो उन्होंने कहा कि संसार दावा नहें संसार दावा नलली धेलोका त्रानाय कारुन्य घना घनत्वं ताप्तष्य कल्यान गुनार्न वश्या बंदेगुरो श्री चर्नार विंदं जनों ने जाना उनों ने का बुद्ध ने जाना बतलाया महवीर ने जाना बतलाया गुर्नानक देव ने जाना बतलाया